स्वर्गवासी श्रीमती अलका हेमंत पाटिल इनके स्मृति प्रत्यर्थ अंध अपंगों को नई नई ऊंचाइयाँ प्राप्त करने के लिए प्रेरित करने वाली लेखमाला client service department, National Association for the Blind, India के ग्रामीण अपंग सशक्तिकरण कार्य के लिए समर्पित। जागरूकता की प्रतिमूर्ति Aarti Limje. कामयाबी पाने का एक तरीका होता है जिससे आपको जो कार्य अपनी भलाई के लिए करना है उस कार्य के बारे में अधिक से अधिक जानकारी हासिल कर लो, वह कार्य करने के लिए जानकार व्यक्तियों की सलाह लो, आपकी क्षमता को जांच परख लो, फिर वह कार्य यश प्राप्त करने तक करते रहो। कामयाबी अपने आप ही आपके कदम चूमने लगेगी और मंजिल आपकी मुट्ठी में होगी। यह बात कई जाने माने तज्ञों ने समय समय पर बताई हुई है। फिर भी यह सब जरूरतमंदों तक पहुंच गई है, ऐसा दावा तो कोई भी नहीं कर सकता। कई व्यक्तियों की जाने अनजाने में ही ऐसी कार्यशैली होती है, ऊपर दिए हुए तथ्यों का साक्षात्कार बन जाती है। ऐसी परिस्थिति में यह मायने नहीं रखता कि उस व्यक्ति की उम्र क्या है और लिंग क्या है। ऐसे असामान्य फैसले करवाने वाली नवयुवती को तो जरूर सराहा जाना ही चाहिए, क्योंकि जिन्हें हम प्रगल्भता की प्रादान पर निम्न स्तर पर रख देते हैं वे कुशलता से अपनी कठिन परिस्थितियों से बाहर निकलने का सही मार्ग चुनकर अपने जीवन को यशस्विता की प्रादान पर आसानी से आसीन हो जाती है और दुनिया वालों के सामने एक आदर्श बनकर अपने आप को प्रस्तुत कर देती है। ऐसी असामान्य प्रतिभा की धनी Aarti Limje के बारे में हम आज अधिक जानकारी इस लेख में प्राप्त करने वाले हैं। वो है साक्षात जागरूकता की प्रतिमूर्ति। जब आरती अपने जीवन में अच्छी तरह से स्थापित हो जाती है तब वह अपनी प्रशिक्षा काल के दौरान मिले हुए कई सारे दृष्टिबाधित सहपाठियों का दुख दर्द को भूल ही नहीं पाती है। वह हमेशा सोचती रहती है कि इनके दुख दर्द दूर करने का सबसे अच्छा पहला तरीका है समाज में दृष्टिबाधितता की ओर जागरूकता फैलाना, दूसरा दृष्टिबाधितों में संघ शक्ति जागरूक करना और तीसरा है उन्हें अपनी क्षमताएं विकसित करने के लिए योग्य अवसर प्राप्त करवाना। इसी ध्येय की धधकती हुई मशाल लेकर दृष्टिबाधितों का नेतृत्व करने की राह पर अग्रसर हो चुकी है हमारी चहेती आरती। सन उन्नीस सौ तिरासी में महाराष्ट्र राज्य के भंडारा शहर में श्री भैयालाल नामक सरकारी नौकर के परिवार में आरती का जन्म हुआ। उस परिवार में आरती को तीन बहनें और एक भाई भी था।
बचपन से ही आरती खूबसूरत, अच्छी कद काठी की जिद्दी बच्ची थी। जब आरती की बड़ी बहनें स्कूल जाती थी तब जिद्दी आरती अपनी बड़ी बहन के साथ स्कूल में जाने का हठ करती थी। उस हठ के सामने सबने अपने हाथ खड़े कर देकर स्कूल ने भी उसे बहन के साथ बैठने की अनुमति दे दी। ऐसा होते होते आरती भी स्कूल में अपना नाम दाखिल करवाने योग्य हो गई और उसने स्कूल में दाखिला ले लिया। वहाँ वह अपनी अच्छी खूबसूरत कद काठी और ढीठता से खेलकूद, सांस्कृतिक कार्यक्रमों में तथा विद्यार्थियों के कलागुणों को विकसित करने वाली सभी स्पर्धाओं में हमेशा हिस्सा लेती रही। अपनी कुशाग्र बुद्धिमत्ता से वह अपने गुरुजनों को प्रभावित करती रही। जब आरती चौथी कक्षा में पढ़ रही थी तब उनके पिता किसी व्याधि से ग्रस्त रहते थे। अधिक जांच नागपुर मेडिकल कॉलेज के तदन्यों से जांच करने पर पता चला कि उन्हें गले का कैंसर हुआ है। यह जानकारी मिलते ही परिवार के वरिष्ठ भविष्य के बारे में चिंतित होकर जल्द से जल्द अपनी जिम्मेदारियां कैसे निभाई जाए उस पर विचार मगन हो गए और उन्होंने अपनी बेटियों की जिम्मेदारी निभाने की योजना बनाने लगे। अल्पावधि में ही उन्होंने बड़ी उन्नीस वर्षीय बेटी की शादी भी करवा दी और इसी तरह दूसरों के बारे में भी सोचने लगे। जब माध्यमिक शिक्षा के लिए उसे दूसरे स्कूल में दाखिला लेना पड़ा तो उसका व्यक्तिमत्व और भी निखरने लगा। वहाँ खेल कूद की प्रतियोगिताओं में हिस्सा लेने का अच्छा अवसर प्राप्त हुआ। अपनी पढ़ाई करते करते वह हैंडबॉल और बास्केटबॉल की प्रतियोगिताओं में हिस्सा लेकर राज्य स्तरीय और राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं में मान्यता प्राप्त खिलाड़ी बन गई। हैंडबॉल की प्रतियोगिताओं में तो वह गोलकीपर की भूमिका अदा करती है। नृत्य कला में भी वह कुशल होने से उन्हें विद्यार्थियों के नृत्य सादर करने के दौरान कोरियोग्राफर के रूप में भी जानकार समझा जाता था। ऐसी हंसी खुशी से अपना जीवन व्यतीत करने वाली लड़की तो भाग्यवान ही कही जा सकती है। आरती का स्कूल अपने घर से अच्छी खासी दूरी पर था, इसलिए उसे स्कूल आने जाने के लिए साइकिल का सहारा लेना पड़ता था। आरती के स्कूल से सटकर ही दृष्टिबाधितों के लिए स्कूल था। कई बार रास्ते में अंध विद्यार्थी या उनके दृष्टिबाधित गुरुजन मिल जाते थे।
तब आरती उन्हें हाथ पकड़कर स्कूल के गेट पर पहुंचा देती थी। कई बार उन गुरुजनों ने उसके माथे पर हाथ रखकर उसे आशीर्वाद भी दिए। जैसे तैसे आरती शालांत परीक्षा में अच्छे गुण लेकर उत्तीर्ण हो गई। तब तो घर वालों के लिए यह बहुत ही खुशी का मौका बन गया क्योंकि उनके परिवार में आज तक कोई भी व्यक्ति पहले ही कोशिश में शालांत परीक्षा पास होने वाली पहली व्यक्ति थी। जब वह शालांत परीक्षा उत्तीर्ण होने का प्रमाण पत्र लेकर घर लौटी तो उसे तोहफे के रूप में सुप्रसिद्ध नई लेडी बर्ड नामक साइकिल मिली, जिससे वह अपने आप को खुश नसीब ही समझने लगी और साइकिल से घूमना फिरना बहुत ही बढ़ गया। आरती ने शालांत परीक्षा उत्तीर्ण होने के उपरांत जूनियर कॉलेज में अपना नाम दाखिल करवा दिया। इस पढ़ाई के दौरान उन्हें अपेंडिक्स नामक बीमारी का सामना करना पड़ा। इस शस्त्रक्रिया के पश्चात आरती को डॉक्टरों ने साइकिल चलाने के लिए मना कर दिया। फिर कॉलेज आने जाने के लिए उनके लिए स्कूटी का प्रबंध करवा दिया गया। स्कूटी हाथ में आते ही आरती हवा से बातें करने लगी और लॉन्ग ड्राइव पर जाना पसंद करने लगी। इसी दौरान उन्होंने उच्च माध्यमिक शिक्षा भी पूरी कर ली और वाणिज्य शाखा से पदवी प्राप्त करने के लिए अपना नाम कॉलेज में दाखिल करवाया। जब आरती दूसरे वर्ष में पढ़ रही थी तब उन्हें दृष्टिदोष होने का एहसास हुआ, इसलिए वे नेत्रतज्ञ के पास जांच करने पहुंच गई तो उन्होंने बताया कि आपको मैकुला डिजनरेशन नामक व्याधि है, जिससे आपकी दृष्टि दिन ब दिन कम हो सकती है। शायद दृष्टि पूरी तरीके से जा भी सकती है या कुछ अवधि तक स्थिर रह सकती है। अपने पिताजी की शारीरिक व्याधि से अपना जीवन में स्थापित होने का कैरियर जल्द से जल्द हासिल करना बंधनकारक हो गया। ऐसे में एक दिन पुणे अंधजन मंडल द्वारा संचालित टेक्निकल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में दृष्टिबाधित व्यक्तियों के लिए टेलीफोन ट्रेनिंग सेंटर में नई बैच शुरू करने की जाहिरात प्रसिद्ध हो रही थी। आरती ने घर वालों की सलाह से वह कोर्स करने के लिए मन बनाया और प्रक्रिया पूरी कर वह प्रशिक्षार्थी बन गई। उस वक्त आरती औषधः अंध होने की कगार तक पहुंच चुकी थी। जब वह वसतिगृह में रहकर प्रशिक्षा प्राप्त कर रही थी तो उसके कई सारे सहपाठियों से उनका अच्छा खासा परिचय हो गया। आरती का अंधत्व मर्यादित होने से वह सबकी मददगार की भूमिका अदा करने लगी। इस दौरान आरती को एहसास हो गया कि मुझसे ज़्यादा यह सभी प्रशिक्षार्थी बड़ी मुश्किल से और कठिनाइयों के साथ अपने जीने की राह ढूंढ रहे थे।
उस वक्त से दूसरों का दुख दर्द समझकर उनके पुनरुत्थान कार्य में अपना योगदान देने की लौ आरती के हृदय में प्रखरता से प्रज्वलित हो गई। धीरे धीरे टेलीफोन ट्रेनिंग प्राप्त करने के पश्चात उसने उसी संस्था से संगणक चलाने का प्रशिक्षण भी पूरा कर लिया। सन 2004 में उसी संस्था में उन्हें अंध व्यक्तियों की शतरंज स्पर्धा में खेलने का मौका मिला, लेकिन स्पर्धा में हिस्सा लेने के लिए उन्हें अपनी आँखों को बंद कर ऊपर से पट्टी बांधने की सलाह दी गई। जब आरती शतरंज के खेल में माहिर बनना चाहती थी, तब उन्होंने अपनी आँखों पर पट्टी बांधकर शत प्रतिशत अंध मान्यता प्राप्त खिलाड़ी के साथ खेलते हुए निपुणता हासिल कर राज्य स्तरीय शतरंज स्पर्धा में और थाली फेंक स्पर्धा में भी सुवर्ण पदक प्राप्त कर लिया था। आरती के पिताजी टाटा कैंसर हॉस्पिटल मुंबई में केमोथेरेपी लेने आना जाना कर रहे थे तो उन्हें पता चला कि न्याव इंडिया के महालक्ष्मी स्थित पुनर्वास केंद्र में दृष्टिबाधितों के लिए फिजियोथेरेपिस्ट का प्रशिक्षण शुरू होने वाला है। वहाँ से उन्होंने प्रवेश करने के लिए अर्जी प्राप्त कर आरती को थमा दी। वह दाखिल करने के पहले आरती ने अपने परिचित डॉक्टर से उसके बारे में सलाह ली और मुलाकात के लिए महालक्ष्मी केंद्र में पहुँच गई। वहाँ चुनाव होने के उपरांत उसे अपने रहने खाने का बंदोबस्त भी करना था। जब तक सरकारी वसति गृह में दाखिला नहीं मिल जाता, तब तक उसने अपना प्रबंध अपनी बहन के घर कल्याण उपनगर में कर लिया। इस दौरान उसी कॉज की एक सहपाठी युवती भी इसी समस्या का सामना कर रही थी। आरती ने अपने बहन को समझा बूझा कर वसति गृह में दाखिला मिलने तक उसके साथ में रखने के लिए मना लिया। समयवश आगे चलकर उन दोनों को वसति गृह में दाखिला मिल गया और उनका प्रशिक्षण आसानी से चलने लगा। पहला वर्ष पूर्ण करने के उपरांत जब वह दूसरे वर्ष का प्रशिक्षण ले रही थी, तब उनकी खास जान पहचान श्री रविंदर सिंह नामक उनके सहपाठी से हो गई। उनकी बातें, मुलाकातें तथा मेल जोल बढ़ता ही चला गया जब तक एक दूसरे के लिए ही बने हैं, ये विश्वास दोनों को मिल गया। सन 2007 में उन दोनों ने अपने माता पिता से मंजूरी प्राप्त कर वे विवाहबद्ध हो गए। इस अच्छे मिलन को शुभ शकुन के रूप में रविंदर जी को वरुण इंडस्ट्रीज में रोजगार प्राप्त हो गया। उन्हें रहने के लिए क्वार्टर भी मिल गया।
अब आरती को भी रोजगार करने का मौका मिल गया। सन 2010 में जब आरती आठ महीने की गर्भवती थी तो अचानक उसके पेट में दर्द शुरू हुआ और उसे अस्पताल में दाखिल करना पड़ा। वहां उसने प्रीमैच्योर बच्चे को जन्म दिया। शस्त्रक्रिया के बावजूद अपने प्रीमैच्योर बेटे को संभालने की कड़ी जीवन परिस्थिति से जूझते हुए आरती को अचानक ही अपनी दृष्टि कम हो जाने का सामना करना पड़ा। जैसे तैसे आरती इन परिस्थितियों से गुजर रही थी और दूसरी ओर अच्छा खासा रोजगार प्राप्त करने के लिए भी अपने आप को तैयार करना चाहती थी। आरती ने फैसला कर लिया कि वह अब सम्मानित रोजगार प्राप्त करने हेतु अपनी पदवी की उपाधि ग्रहण करेगी। उसने इग्नू यूनिवर्सिटी द्वारा समाजशास्त्र की उपाधि प्राप्त करने के लिए प्रवेश ले लिया। उसी दौरान आरती ने पुनः एमएससीआईटी प्रशिक्षण प्राप्त करना शुरू किया, जो कि पहले वह अच्छा खासा देख पाती थी और अब वह पूर्णतः अपने आंखों की दृष्टि गंवा चुकी थी। अब उसने V M school for the blind Mumbai द्वारा आयोजित प्रशिक्षा कोर्स करना भी शुरू किया और उसे पूरा कर लिया। उसी दौरान वहां के लाइब्रेरियन द्वारा उन्हें एक मराठी टीवी सीरियल माझ्या नवऱ्याची बायको में अभिनय करने का मौका सुझाया। उसमें वैलेंटाइन डे के मौके पर एक दृष्टिबाधित पति पत्नी रास्ते के बाजू वाले ठेले पर अपने पतिदेव को सेव पूरी खिलाती है और उसके पतिदेव हिचक जाते हैं। बाद में उसे वे एक गुलाब का फूल खरीद कर भेंट करते हैं। यह हंसी खुशी का मौका शूट करना था। वह भूमिका निभाने में भी आरती ने अपने अभिनय कला का सराहनीय प्रदर्शन किया। उनकी शिक्षा दौरान उन्हें उषाबेन थानावाला नामक समाज सेविका ने और स्नेहांकित हेल्पलाइन ने अच्छी खासी मदद की। इन मदद के बदौलत आरती सन 2017 में पदवीधारक बन गई और स्पर्धा परीक्षा देकर रोजगार प्राप्त करने की कोशिश करती रही। इन कोशिशों से उन्हें न्यू इंडिया इंश्योरेंस नामक कंपनी में ऑफिस असिस्टेंट के पद पर नियुक्ति मिल गई। अपने खेल कूद की स्पर्धाओं में रुचि को मूर्त रूप प्रदान करने के लिए आयशा ऑल इंडिया अंध स्त्री हित एसोसिएशन नामक संस्था से निगडित होकर अपनी खेल कूद की प्रतिभा को निखारने का प्रयास शुरू किया। तब उस संस्था द्वारा आयोजित ब्यूटी क्वीन स्पर्धा में हिस्सा लेकर वह प्रथम क्रमांक प्राप्त कर मिस महाराष्ट्र बनने में सफल हो गई। इसके पश्चात आरती ने चाइल्ड्स ग्रुप से जुड़कर बहुत सारे मौके उपलब्ध हो गए और उन्होंने कई तरह की कैटवॉक स्पर्धाओं में भी हिस्सा लेकर अपनी प्रतिभा को निखार दिया।
इन सबसे प्रभावित होकर उस समय की फेमस गूगल आंटी, जो उस समय आंटी 72 नाम से मैराथन रनर और समाज सेविका कर मानी जाती थी, उन्होंने आरती को रिवाना डायमंड शोरूम के लिए मॉडल बनकर जाहिराती वीडियो शूट करने का मौका उपलब्ध करवा दिया, जिसमें आरती ने अच्छा रंग जमा दिया। सन 2018 में आरती ने अंध महिलाओं के लिए क्रिकेट स्पर्धाओं में हिस्सा लेने का प्रारंभ किया। आरती ने साइकिलिंग स्पर्धाओं में भी सहभागी होने का सफल अभियान शुरू किया, जिसके अंतर्गत शिवाजी पार्क से माहिम चर्च 10 किलोमीटर का अंतर सफलता से पूरा किया। सन 2018 में आरती ने गोल बॉल स्पर्धा में हिस्सा लेकर अपनी निपुणता से चुनाव अधिकारियों को प्रभावित कर दिया और उसे अंतर्राष्ट्रीय पैरालिंपिक स्पर्धाओं के अंतर्गत एशिया पैसिफिक ग्रुप में गोल बॉल स्पर्धा में बैंकॉक, थाईलैंड आयोजित स्पर्धा में हिस्सा लेने के लिए चुन लिया गया। वहां अपने निपुणता का प्रदर्शन कर आरती को अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी का दर्जा प्राप्त हो गया। आरती की इस उपलब्धि से उनका कार्यालय भी बहुत प्रभावित हो गया। उनके द्वारा आयोजित होने वाली अनेक स्पर्धाओं में सहभागी होने का मौका उन्हें उपलब्ध होने लगा। काव्य और लेखन स्पर्धाओं को लेकर सभी स्पर्धाओं में आरती ने प्रथम क्रमांक प्राप्त कर अपने नाम का सिक्का जमा दिया। इसके पश्चात अंबरनाथ, ठाणे, महाराष्ट्र में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय दृष्टिबाधित महिलाओं की क्रिकेट स्पर्धा में हिस्सा लेने का मौका उसे मिल गया। वहां वह वुमेन ऑफ द मैच का पारितोषिक प्राप्त करने में सफल रही। सन 2019 में आगरा शहर में आयोजित ग्लोडेन आई शेप दृष्टिबाधितों के स्पर्धा में आरती ने हिस्सा लिया। वहां भारत के 21 राज्यों से खान पान बनाने वाले दृष्टिबाधित महिलाओं ने हिस्सा लिया था। अपने पहले ही राउंड में मिसल पाव बनाकर आरती दूसरे राउंड में प्रवेश कर गई। उसमें उन्होंने मशरूम गार्लिक नामक स्टार्टर बनाकर वह तीसरे राउंड के लिए चुन ली गई। वहां उन्हें पनीर की थीम पर आधारित व्यंजन बनाना था। आरती ने पनीर क्रिस्पी रोल बनाकर शत प्रतिशत दृष्टिबाधित महिलाओं में प्रथम स्थान प्राप्त करने में सफल हो गई। सन 2017, 2018 और 2019 में आरती ने मशहूर एक्टर मिलिंद सोमन के साथ पिंकेथोन ग्रुप में जुड़कर अनेक दृष्टिबाधित महिलाओं को मैराथन स्पर्धाओं में हिस्से लेने के मौके प्राप्त करवा दिए और वह खुद 10 किलोमीटर मैराथन स्पर्धा सफलता के साथ पूरी करने वाली दृष्टिबाधित महिला बन गई।
सन 2019 और 2020 में आरती ने उनके कार्यालय द्वारा आयोजित लाइसेंशिएट, एसोसिएट और फेलोशिप की परीक्षाएँ देने के लिए अपनी तैयारी कर उन्हें भी उत्तीर्ण कर लिया। उसकी बदौलत उन्हें अपने काम में सीनियर असिस्टेंट्स के पद पर पदोन्नति मिल गई। उसी समय पैरालिंपिक स्पर्धाओं के लिए दृष्टिबाधित व्यक्तियों को प्रशिक्षित करने हेतु आयशा संस्था द्वारा मुंबई के कई कॉलेजों में प्रशिक्षित करने के लिए कैंप आयोजित किए गए। वहां श्रीमती नेहा पावस्कर के साथ मिलकर प्रशिक्षक की भूमिका अदा की। सन 2022 में गोल बॉल चैंपियनशिप खेलने के लिए शिवाजी पार्क, दादर, मुंबई में दृष्टिबाधित पुरुष और महिलाओं को प्रशिक्षित करने में आरती ने कोच की भूमिका समर्थता से निभाई और रोहतक, हरियाणा जाकर मैच खेलकर जीत भी लिया। आरती की ऐसी उपलब्धियों से उनका कार्यालय भी प्रभावित होने से अपने आप को वंचित नहीं रख पाया। उनके रीजनल कार्यालय द्वारा उन्हें डीजीएम के सामने प्रस्तुत कर दिया। उन्होंने आरती की पूरी जानकारी हासिल कर वे भी अपने आप को प्रभावित होने से नहीं रोक पाए। उन्होंने कार्यालय की शान बढ़ाने वाली इस कर्मचारी को उन्हें पदोन्नति के लिए अर्जी पेश करने की सलाह दी और उचित समय पर उसे एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर पद पर पदोन्नति प्राप्त हो गई। सन 2023 की एक जनवरी को आरती ने महाराष्ट्र राज्य का सबसे ऊंचा 5400 फीट नामक कलसुबाई शिखर यशस्विता से सरकर अपना नाम Bravo international book of record में दर्ज करवा दिया और उन्होंने मास्टर ऑफ सोशल वर्क की उपाधि भी प्राप्त कर ली। समाज में दृष्टिबाधित महिलाओं के बारे में जागरूकता निर्माण करने हेतु आरती ने श्री मिलन सोमन के साथ मिलकर इनविंसिबल विमेंस रन 2023 आयोजित करने का संकल्प किया। उन्होंने 19 फरवरी 2023 को दृष्टिबाधित महिलाओं की मैराथन रन आयोजित करने में कोऑर्डिनेटर की भूमिका सफलता से अदा कर उसमें हिस्सा भी लिया। यही हेतु आगे बढ़ाते हुए आरती ने कॉलेजों में जाकर अंध युवक युवतियों को मैराथन स्पर्धाओं में हिस्सा लेने का प्रशिक्षण दिया। 5 मार्च 2023 को उन्होंने दादर, मुंबई के शिवाजी पार्क से 5 किलोमीटर लंबी अंध युवा युवतियों की मैराथन दौड़ आयोजित की। उस दौड़ में उन्होंने हिस्सा लेकर वे 5 किलोमीटर का अंतर पहले क्रमांक से सरकर वह विजेता रही। सन 2023 का अंतर्राष्ट्रीय महिला दिन मनाने हेतु आरती ने 12 मार्च के दिन गणमान्य अतिथियों को आमंत्रित कर एक भव्य समारोह शिवाजी पार्क, मुंबई में आयोजित किया। उस कार्यक्रम में मैराथन रन में हिस्सा लेने वाली महिलाओं को और उनके गाइडर्स बने स्वयंसेवियों को अतिथियों के द्वारा सम्मानित किया गया।
आरती को जब उनके इस महान उपलब्धियों के बारे में पूछा जाए तो वह बताती है कि मैंने मेरे जीवन में जो सब कुछ पाया है उसका श्रेय मुझे अपने पति, अपना बेटा और मेरे कैंसरग्रस्त पिताजी के सहयोग से ही मिली है। वे मुझे हर वक्त और हर मौके पर आगे बढ़ने के लिए प्रेरित ही करते रहे हैं। मेरा बेटा कृतीन जब से तीन वर्ष आयु का था तब से वह आज तक मुझे हर जगह ले जाता है और उन सब की मदद द्वारा ही मुझे अपनी प्रतिभा, क्षमता और सामर्थ्य को निखारने करने का मौका मिला है। मैं आजीवन अंधत्व के बारे में समाज में जागरूकता फैलाने हेतु कार्यरत रहती हूँ और रहूँगी। अपने देश के हर कोने कोने में रहने वाले हर अपंग व्यक्ति तक इस जागरूकता से उनका जीवन स्वावलंबी, सम्मानपूर्वक और सामर्थ्यशाली बने इसी ध्येय सिद्धि हेतु से अपने जीवन पथ पर अग्रसर हो रही हूँ। आशा है हम सब दिव्यांग सफलता की सीढ़ी पर आरूढ़ होकर अपने देश का नाम गौरवान्वित करें। इस महान ध्येय से भारत आरती की आरती उतारने को जी चाहता है। जिस संकल्प भावना से वह प्रेरित है उसमें वह हरदम यशस्वी ही होती रहे, यह शुभकामना है हमारी। ऐसी ही सबल, सक्षम और सामर्थ्यशाली नारी हर कदम हर जन्म हमारे देश के कोने कोने में पैदा होकर हमारी मातृभूमि की कोख धन्य करती रही, यही दुआ है हमारी। हेमंत ज पाटिल, मानद सचिव, National Association for the Blind, India.